दोस्तों, आज का सवा लाख का प्रश्न ये है कि अस्त्रा मिसाइल के साथ आखिर हुआ क्या है, कौन सा नया अपडेट इसको लेकर निकला है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो मैं नहीं बनाने वाला था, because मैं इससे रिलेटेड सारे अपडेट आपको दो तीन दिन पहले ही दे चुका था। इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि DRDO ने next generation ku band easa seekers के लिए प्राइवेट फर्म्स को कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है। जी हाँ, दरअसल DRDO ने इसकी टेक्नोलॉजी तो डेवलप कर ही ली है, लेकिन इसे बनाने के लिए इसकी भारी मात्रा में प्रोडक्शन के लिए प्राइवेट फर्म्स को कॉन्ट्रैक्ट दिया है, जो कंपनीज भी भारतीय ही है। इससे पहले दरअसल होता यह था कि हम इस तरह की मिसाइलों के लिए रशिया से बोरो करते थे सीकर्स के लिए। कौन से सीकर्स खरीदते थे? वही सीकर्स जो कि रशिया ने अपनी air to air missile R seven seven में इस्तेमाल किया है। जी हाँ, अभी रिसेंटली रशिया ने इस आर सेवन सेवन को अपडेटेड करके इसकी रेंज 80 किलोमीटर से 110 किलोमीटर करके इसे एक नई मिसाइल बना दी है, जिसका नाम था RVV SD. इसको लेकर भी मैंने आपको वीडियो बनाकर बता ही दिया था कि 2019 में हमने इसकी डील की थी और अब इसकी डिलीवरी हमें मिल रही है और इसे सुखोई थर्टी के सभी फाइटर जेट्स के अंदर इंटीग्रेट किया जा रहा है। साथ ही इसका वायुसेना परीक्षण भी कर रही है, ये भी मैंने आपको बता दिया था। साथ ही साथ आपको ये भी बताया था कि भारतीय वायुसेना ने आर सेवन सेवन के अलावा अस्त्रा के लिए भी ऑर्डर किया है। कुल 248 मिसाइलों का ऑर्डर किया था, जिसमें से 200 तो एयरफोर्स के लिए थी, लेकिन 48 थी नेवी के लिए। नेवी के मिग 29 में भी इन्हें इंटीग्रेट करना था। यहाँ तक मैं आपको सब कुछ बता चुका था। अब दोस्तों, इसी को लेकर थोड़ा अपडेट और आया है, जिसे लेकर मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था। मुझे लग रहा था आप लोग ये सोचेंगे कि पैसा कमाने के लिए एक ही अपडेट को डबल डबल दे रहा है,
समझ रहे हो?
लेकिन अभी चूंकि आप लोगों ने इतना कहा तो मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। दरअसल हुआ ये है कि कुल पाँच या छः इस तरह के सीकर्स DRDO को मिले हैं। अब होगा ये कि अस्त्रा मार्क वन में इन सीकर्स को इंटीग्रेट किया जाएगा। रशिया से बोरो करके हमने सीकर्स लिए थे, उन्हें निकाल कर हमारे खुद के स्वदेशी सीकर्स डाले जाएंगे। मैं आपको बता दूं, ये नेक्स्ट जनरेशन है, रशिया के सीकर से भी काफ़ी एडवांस है। उसके बाद इन्हें पाँच से छः सुखोई थर्टी एम के आई में इंटीग्रेट किया जाएगा, यानी इस पूरी मिसाइल को। उसके बाद फिर एयरफोर्स इनका अलग अलग सिचुएशन में परीक्षण करेगी। उसके बाद जो रिजल्ट आएंगे उसे स्टडी करेगा DRDO और फाइनली इसे मास प्रोडक्शन के लिए कह देगा। अगर कोई और पैरामीटर्स चेंज करने हैं, कुछ और चीज़ें इसमें शामिल करनी है, कोई चीज़ अच्छी परफॉर्म नहीं कर रही है, तो ऑब्वियसली उसके अंदर बदलाव किया जाएगा। उसके बाद इन्हें मास प्रोडक्शन में भेज दिया जाएगा। फिर जब ये बहुत बड़ी मात्रा में बनकर आएंगे, उसके बाद Astra mark two, Astra mark three में इनका इस्तेमाल किया जाएगा। यानी ये सीकर्स बहुत एडवांस है, ये थ्री के लिए भी परफेक्ट है। अब इसे हम लोग वन में भी इस्तेमाल करेंगे तो जो हमारी अस्त्रा मार्क वन है वो भी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाएगी। तो यही अपडेट था कि हमने जो सीकर्स बनाए थे उनकी टेस्टिंग अब शुरू हो चुकी है कुछ छोटी मोटी क्वांटिटी के साथ। बाकी और कोई अपडेट नहीं था, जो भी था वो मैंने आपको दे दिया था। अब आपका क्या मानना है इस पूरे मुद्दे पर, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए।